News18 India.
देखिए, इसमें गलती जो यहाँ सपा प्रवक्ता बैठे हैं उनकी नहीं है। जिस पिच पे वो बैटिंग कर रहे हैं वो akhilesh yadav ने कब की खोद दी है। इनको खुद नहीं पता ये क्या कह रहे हैं। इनको ये भी नहीं पता है कि आज जो श्वेत पत्र आया है उसमें किस तरह से 10 साल जो थे UPA के, उसकी तुलना 10 साल जो nda के हैं उससे करी गई है और उसमें बिल्कुल स्पष्ट कुछ बातें बताई हैं। जैसे हमारी इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था फ्रेजाइल 5 थी UPA के समय में, आज पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। उस वक्त इन्फ्लेशन 8% से लेकर 13-14% पहुंच गया था, आज 4 से 4.5% रहता है। पर कैपिटा इनकम डबल हो गई है। इन्होंने नौकरी की बात करी। अमीश जी, जो प्रधानमंत्री जी ने राष्ट्रपति अभिभाषण पे जवाब दिया है, ये सारे दर्शकों को जरा सुनने दीजिए। मैंने उसी की जो बातें हैं इंगित करी है और मैं अभी आपको बताता हूं। नारी शक्ति पे प्रधानमंत्री जी ने बताया वुमेन रिजर्वेशन, आरक्षण कौन लाया, नरेंद्र मोदी जी की सरकार लाई। आज हमारी जो बहनें हैं, जो हमारी स्त्रियां हैं देश की, वो
जी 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 जी
2024 में आ रहा है।
फाइटर प्लेन उड़ा रही हैं।
ठीक जी
क्या ये सच नहीं है? 3 करोड़ लखपति बहनें बनी हैं जिनको घर मिला है।
अमीश जी, अमीश जी,
ओके, अन, अनुराग
युवा
अमीश जी,
कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
के यो-, इन्होंने रोजगार की बात करी।
अनुराग जी, गौरव जी, गौरव जी, गौरव
हाँ, जवाब ले लो।
नहीं, रुक जाए अभी, रुक जाए,
एक
अच्छा सुनिए सुनिए,
रुक जाए, रुक जाए
सेकंड, अनुराग 30 सेकंड
अरे चलिए जवाब
प्लीज, मैं
बोलना चाह रहे हैं, वो लगातार
देता हूं। ये बताइए
अपनी बात पूरी कर
बोल रहे हैं।
पहली,
लूं फिर वो ऐड कर ले, इसमें क्या बात है।
गौरव 30 सेकंड, 30 सेकंड, 30 सेकंड, गौरव,
सुनिए
मैं,
गौरव 30 सेकंड।
सुनिए सुन लीजिए, इन्होंने बोला कि हमारी बेटियां पायलट नहीं फाइटर यहाँ पे फाइटर प्लेन उड़ा रही हैं।
अरे भाई
आप बताइए सबसे पहले किसने हमारे देश की किस
Fighter plane.
बाबा बाबा क्या कर रहे हो भाई, साफ बोला करो।
बेटी ने उड़ाया था, मालूम है आपको कब उड़ाया था? क्योंकि आपको नहीं मालूम है। मैं आपसे बता रहा हूं, आपने भ्रष्टाचार किया है।
अरे ये देखिए बेवकूफी की बातें करते हैं या क्विज चैंपियन डेरेक ओब्रायन से प्रेरित है लग रहा है।
वो भ्रष्टाचार जो दादी मां से आपने तीस हजार रुपए ले लिए, एक दादी मां से, देश की दादी मां से आपने तीस हजार रुपए लिए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने, उनको एक लाख तीस हजार का पीएम आवास दिलाने के लिए, पीएम, पीएम आवास दिलाने के लिए आप हमारे देश की दादी मां से आप पैसा ले लेते हो तीस हजार रुपए, शर्म नहीं आती है?
देखिए बेवकूफी की बातें करते हैं ये। चलिए,
और टीवी डिबेट पे आके बोल रहे हो हमने ये किया, हमने वो किया, हमने ये किया।
अरे चलिए,
क्या कर रहे हो भाई? दादी मां से तीस हजार रुपए ले लिए और टीवी डिबेट में भी आगे बोलने के लिए एक दादी मां से आपने तीस हजार रुपए लिए मात्र उनको पीएम आवास देने के लिए, ये शर्म की बात है।
गौरव जवाब, गौरव अब आपने बोला था इंटरजेक्शन मांगा था आपने 30 सेकंड का, आपको दिया।
ये
ओके अनुराग शांत, ओके गौरव भाटिया,
मैं शांत हो गया। बोलिए दादी मां पे बोलेंगे?
देखिए महिलाओं की बातें कम से कम सपा के प्रवक्ता ना करे तो अच्छा लगेगा।
हाँ, BJP तो ना ही करे, क्योंकि बीएचयू का कांड याद आ जाएगा।
इनके अध्यक्ष ने कहा था लड़के हैं, लड़कों से गलती हो जाती है।
अनुराग शांत,
आजम खान, अब देखिए बीच में बोलेंगे तो अमीश जी आप चुप करा लीजिए, ये यहाँ कोई ऐसे कुत्ते बिल्ली की लड़ाई थोड़ी ना चल रही है,
बीएचयू में जो पकड़े गए BJP IT सेल के लोग थे। कौन था बताओ ना, बीएचयू IT सेल में कौन लोग थे जो महिलाओं पे अत्याचार किया?
शांत कराइए।
महिला पहलवान को किसने सरकार
अरे ये
अनुराग शांत,
में घसीटा गया, किसका नाम आया था, कौन लोग थे।
इनका मानसिक दिवालियापन है, इनका फ्यूज उड़ा हुआ हुआ है, फ्यूज उड़ा है, मैं बता रहा हूं।
अंकिता भंडारी कांड में कौन का नाम आया था बताओ ना, मैं जानना चाहता हूं।
इनकी हरकतें देख लीजिए, इनको कुछ आता जाता नहीं है,
अनुराग, आप
हाँ हो गया, आप नहीं क्योंकि
इनको कुछ नहीं आता, लेकिन
आरएलडी पे बोल नहीं रहे।
जवाब नहीं है इसलिए
आप वर्सेस कराते रहते हो।
आरएलडी पे मैंने आपसे तीन बार सवाल पूछा, कल कबाड़ी की दुकान आरएलडी को बोल के आप निकल लिए थे, आज कुछ बोल नहीं रहे आरएलडी के ऊपर।
हरकतें देख लो, ये देख लो।
आरएलडी आपके साथ है कि नहीं है?
मैंने नहीं बोला कबाड़ी की दुकान, गलत गलत मत करो।
जवाब दीजिए इस बात का।
मैंने नहीं, मैंने अब मैं दे रहा हूं। देखिए आरएलडी, आप एक यकीन मान के चलिए आरएलडी हमारे साथ रहेगी
अमीर जी, ये गलत बात है, इस तरह से चर्चा नहीं हो सकती है, कोई भी
नहीं
क्योंकि वो
सार्थक
है साथ में,
किसानों की बात करने वाली पार्टी है, किसानों का अपमान बर्दाश्त नहीं कर
चर्चा इस तरह से नहीं हो सकती है।
ठीक है, हो गया, हो गया, हो हुआ, आपने बोला।
सकती। और जिस तरह से किसानों के जिस तरह से आ, आ, नहीं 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 जिस तरह से
ओके गौरव भाटिया, आरएलडी, आरएलडी इनके साथ से तो जा रही है, आपके साथ आ रही है क्या?
देखिए अमीर जी, मैं एक चुनौती आपके कार्यक्रम में देता हूं। उत्तर प्रदेश में इतिहास रचा जाएगा, 80 में 80 सीटें भाजपा की आएंगी। आप इनसे अगर अभी भी पूछ लें कि कितनी सीटें आएंगी उत्तर प्रदेश में और भारत में, कह रही है भारत में और कहीं है भी नहीं, तो ये क्या बताएंगे? 3 सीटों की पार्टी बन गए। मालूम है आपको, एक समय था समाजवादी पार्टी की 39 लोकसभा के सांसद थे, आज 3 पे हैं। क्यों हैं? क्योंकि परिवारवाद, भ्रष्टाचार, सांप्रदायिक राजनीति, जालीदार टोपी आगे बढ़ाओ, हिंदुओं को गाली दो। स्वामी प्रसाद मौर्य हिंदू भगवानों को गाली देता है, आज तक akhilesh yadav की हिम्मत नहीं हुई कि कुछ कह पाए।
आज भी उन्होंने बोला, आज भी बोला स्वामी प्रसाद मौर्य ने।
हाँ, तो मैं केवल इतना कह रहा हूं, जो हिंदू है भारत का वो जागृत है, ऐसा सबक सिखाएगा, अंडा आए तो भी कोई बड़ी बात नहीं। और एक चीज और कह दूं, देखिए युवाओं की और नौकरी की बात थी, प्रधानमंत्री जी ने बताया 10 साल में 18 करोड़, 18 करोड़ नए लोगों को, जो लोग थे उनको नए जॉब लगे।
की बात करते हो, कम से कम सीट का नाम तो बता दो। बस हो गया काम खत्म। हाँ
और ये ईपीएफओ डेटा है, और मुद्रा योजना में 44 करोड़ लोगों
नहीं, रोजगार मिल गया। नहीं नहीं रोजगार
ठीक है
को हम लोगों ने
मिल गया।
जी, जी मैं आ, जी गौरव, गौरव,
लोन दिया, जिससे उनको रोजगार के अवसर मिले।
आप जवाब दे दूं,
ये आंकड़े ये नहीं बताएंगे।
लेकिन बड़ी खबर है, आम आदमी पार्टी का पंजाब में congress के साथ अब अलायंस नहीं होगा, ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गई है।
एक से
संदीप पाठक ने अनाउंसमेंट करी है अब से कुछ देर पहले। ये बड़ी खबर है, यानी पंजाब में आम आदमी पार्टी और congress का अलायंस नहीं होगा, तो indi gathbandhan को वहां पे भी झटका है। विवेक, पहले आपसे इसकी राय ले लेते हैं, क्या कहना चाहते हैं?
जी।
jayant choudhary, कल पंजाब में आप और congress का आज, 10 सेकेंड।
नहीं, ये अच्छी बात नहीं है। जी। नहीं, ब- ये तो अच्छी बात नहीं है, ना ही ये अच्छी खबर है, तो कोई ये खुशी की खबर नहीं है और इससे मेरे ख्याल से अ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैं तो बेसिक बात ये कहूंगा। और kharge जी ने आज पार्लियामेंट में जो कहा, लेकिन मैं उसकी ओर ध्यान जरूर आकर्षित आपसे करूंगा। उन्होंने आज एक स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा प्राइम मिनिस्टर से जब भी हम प्राइस राइज की बात करते हैं तो वो सारा का सारा डिस्कशन नेहरू जी पे या ex prime minister Indira Gandhi पे ले जाते हैं। तो instead of justifying, this is a very big allegation कि प्राइम मिनिस्टर स्ट्रेट आंसर नहीं दे रहे हैं प्राइस राइज के ऊपर।
जी, जी, जी।
प्राइस राइज के ऊपर स्ट्रेट आंसर नहीं दे रहे हैं।
जी, मैं, मैं, मैं एक, एक बहुत बड़ी खबर दूसरी भी आ रही है, कमलनाथ पर विवेक तन्खा ने बहुत बड़ा बयान दे दिया है।
नेहरू जी तो 16 साल से ज्यादा जेल में थे।
आ, नहीं मान सकते कि कमलनाथ जाएंगे, यानी बार-बार खबर आ रही थी कि कमलनाथ जा सकते हैं, इस बात को मैं नहीं मान सकता, लेकिन किसी की गारंटी भी नहीं ले सकता, उनका पार्टी से पुराना संबंध है, यह भी कहा है लेकिन नकुलनाथ का भी पार्टी से गहरा संबंध है। विवेक तनखा का यह बयान आया है। पर परिवर्तन समय का नियम है, परिवर्तन का समय चल रहा है, इसलिए कुछ कह भी नहीं सकता, यानी गारंटी नहीं दे रहे। इशारों इशारों में विवेक तनखा ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे दी है फॉर्मर चीफ मिनिस्टर कमलनाथ के बारे में और उनके सुपुत्र नकुलनाथ के बारे में। क्या है ये पूरा मामला? ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। अगर ये होने जा रहा है तो congress पार्टी के लिए सिर्फ गठबंधन नहीं, पार्टी में भी खतरा है। सीधा सुनते हैं विवेक तनखा का, तनखा का ये बयान।
एक गॉसिप का एक, एक ट्रेंड बन भी गया है और कुछ कई दफे चीजें ठीक निकल आती हैं तो लोगों को लगने लगता है कि गॉसिप ही सही होगी। बट मैं इस बात को बिलीव करने को तैयार नहीं हूँ कि कमलनाथ जी जाएँगे। कमलनाथ जी का जो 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 संबंध है और संपर्क है वो बहुत गहरा है और बहुत पुराना है। नकुलनाथ जी भी उनके बेटे हैं और सांसद हैं और उनकी मेरी ओपिनियन में जो प्रतिष्ठा है वो प्रतिष्ठा उनके परिवार और congress से जुड़ी हुई है। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। रेस्ट एज आई सेड, हर आदमी अपने अप, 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 अपना अधिकार खुद जानता है और जो जैसा ठीक समझता है करता है। और इस वक्त कुछ समय ही परिवर्तित सा महसूस होने लगा है, तो वन नेवर नोस कि कल क्या हो जाए।
किसी को क्या पता कल क्या हो जाए। इशारा क्या है? ये इशारा क्या है? अगर कमलनाथ के बारे में भी congress कंफर्म नहीं है और नकुलनाथ के बारे में भी कंफर्म नहीं है, तो ये इशारा क्या करता है? राजेश गुप्ता, ये क्या हो रहा है? आप और congress का अलायंस टूट रहा है।